नमस्कार। प्रस्तुत है 2024 में आयोजित झारखंड एकेडमिक काउंसिल द्वारा क्लास एट के एस ए वन के मैथ्स के आ, का हल प्रश्न पत्र का वीडियो और ये आ, उसका पार्ट टू वीडियो है। पार्ट वन वीडियो में हमने प्रश्न संख्या एक से लेके दस तक के प्रश्नों को हल किया था। ये भी बता दूँ कि इस एस ए वन में मैथ्स के अंतर्गत 40 प्रश्न थे। तो पहले वीडियो में हमने पहले 10 प्रश्नों को हल किया, अब दूसरे वीडियो में अगले 10 प्रश्नों को हल करने जा रहा हूँ। तो आप ध्यान से इसे देखेंगे क्योंकि आने वाली परीक्षाओं के लिए ये काफी महत्वपूर्ण है। प्रश्न संख्या 11, ये परिमेय संख्याओं का योग है, इसे जोड़ना है। तो हम लोग भिन्न के जोड़ जैसा ही ये है। तो यहाँ हम लोग क्या करते हैं कि आइए इसे हम लोग हल करते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग ये जो हर है, बहुत बच्चे जानते होंगे लेकिन जो नहीं जानते हैं वो जान लें कि सबसे पहले ये जो हर है तीनों के चार छः सात, इसका हम लोग लौसा निकालते हैं, है ना। लौसा कहें तो लघुत्तम समापवर्त्य। तो आइए पहले लौसा निकालें, चार छः सात। तो ये दो से हम भाग देंगे, दो दूनी चार, दो तिहाई छः और ये सात रह जाएगा। अब और भाग नहीं जाएगा। तो लौसा इसका हो जाएगा, लौसा हो जाएगा दो गुने दो गुने तीन गुने सात, दो दूनी चार, चार तीन बारह, बारह सते चौरासी। तो ये हमने लौसा ले लिया, ये चौरासी। अब क्या करेंगे, ये जो हर है इस, इस हर से हम इस चौरासी में भाग देंगे। तो चार से चौरासी में भाग आप देंगे तो ये आएगा इक्कीस, और ये इक्कीस जो आया इसको इस अंश से गुना कर देंगे तो इक्कीस गुना तीन हो जाता है तिरसठ, तिरसठ। अब इस छह से, ये प्लस था, प्लस हमने दिया, आ, इस छह से आप चौरासी में भाग देंगे फिर से, तो ये कितना आ जाएगा, छह का छह और छह चौके चौबीस, चौदह आएगा। तो इस चौदह से इस पांच को गुना करेंगे तो चौदह पचे सत्तर होता है।
प्लस अब इस सात से चौरासी में देंगे तो बारह आएगा और इस बारह को दो से गुना करेंगे तो चौबीस आ जाएगा। अब इसे हम जोड़ लेते हैं अंश को, तो ये चार शून्य चार और ये तीन सात हो गया। और यहाँ दहाई को जोड़ते हैं, दो और सात नौ और छः पंद्रह बटा चौरासी। तो ये हमारा आंसर आ गया एक सौ संतावन बटे चौरासी। तो ये कौन सा आंसर है? सी नंबर हमारा आंसर है। तो इस तरह के जोड़ के जो भिन्न के जोड़ करें कहें या परिमेय संख्याओं के जोड़, इनका आप अच्छी तरह से प्रैक्टिस कर लीजिए। प्रश्न संख्या बारह, बहुत ही आसान सवाल है, बयालीस का वर्ग है। तो वर्ग का अर्थ क्या होता है? उसी संख्या को उसी से फिर से गुना करना। ये चौवालीस का वर्ग, तो यहाँ हम क्या करेंगे, सॉरी बयालीस, तो बयालीस गुना बयालीस, बयालीस गुना बयालीस करेंगे। तो यहाँ पर करते हैं बयालीस गुना बयालीस, दो दूनी चार, दो चौके आठ, फिर चार से करेंगे, चार दूनी आठ, चार चौके सोलह, और इसे जोड़ देंगे तो ये होगा चार आठ आठ सोलह के छः, हाथ पर एक, छः और एक सात, और ये एक, तो ये हो गया एक हजार सात सौ चौसठ। तो ये ए नंबर हमारा, ये जो ऑप्शन है वो सही है। तो ये वर्ग का अर्थ क्या हुआ? उसी संख्या को उसी से गुना कर देना, ठीक है। तो ये क्लियर है। प्रश्न संख्या तेरह, ये है पाइथागोरस त्रिक जिसकी सबसे छोटी संख्या आठ है, है। तो यहाँ चार ऑप्शन दिया हुआ है। तो पाइथागोरस त्रिक ये होता है कि दो संख्याओं के वर्गों का जोड़ तीसरी संख्या के वर्ग के बराबर होना चाहिए। तो इसे एक एक करके हमको चेक करना होगा। तो ए नंबर देखते हैं, सबसे पहले नंबर ए देखते हैं। तो यहाँ आठ का स्क्वायर करेंगे, फिर सोलह का स्क्वायर करेंगे। तो आठ का स्क्वायर कितना होता है? चौसठ, सोलह का दो सौ छप्पन। अब इसे जोड़ के देखते हैं तो ये आ, कितना आता है? छः और चार दस, और हासिल रह गया एक, और छः और पाँच ग्यारह और एक बारह, और हासिल एक, दो और एक तीन। एक बार फिर से चेक कर लेते हैं। छः और चार दस का शून्य, हाथ में रहा एक, पाँच और छः ग्यारह और एक बारह का दो, और हाथ हासिल रह गया एक, तो दो और एक तीन, तीन सौ बीस।
और अब सत्रह का देखते हैं। सत्रह का स्क्वायर आप करेंगे, यानी सत्रह गुना सत्रह करेंगे तो ये आ जाएगा टू एट्टी नाइन, दो सौ नवासी। तो हम लोग देख रहे हैं कि आठ का स्क्वायर जोड़ सोलह का स्क्वायर आ, ये सत्रह के स्क्वायर के बराबर नहीं है, तो अर्थात ये त्रिक नहीं है। अब बी नंबर चेक कीजिए, यहां भी वैसे ही करते हैं, तो आठ का स्क्वायर प्लस सत्रह का स्क्वायर, तो अभी हमने देखा था आठ का स्क्वायर चौसठ और सत्रह का स्क्वायर दो सौ नवासी, तो इसे जोड़ते हैं तो ये हो जाता है नौ और चार तेरह का तीन हाथ में रहा हासिल एक, आठ और छः चौदह और एक पंद्रह का पाँच और हासिल एक दो और एक तीन, और अट्ठारह का स्क्वायर कितना होता है आप गुना करके देखें, ये तीन सौ चौबीस होता है। चलिए एक बार करके देख लेते हैं। अट्ठारह गुना अट्ठारह, मैंने भी याद से लिखा है, अठी अठी चौसठ का चार हाथ हासिल रहा छः, आठ और एक आठ का आठ और छः चौदह, और ये एक से करेंगे तो यहाँ आठ और ये एक, तो चार आठ चार बारह का दो हासिल एक, एक एक दो और एक तीन। चलिए मेरा याद जो था मेमोरी पावर सही है। तो यहां भी आप देखें आठ का स्क्वायर जोड़ सत्रह का स्क्वायर ये अट्ठारह के स्क्वायर के बराबर नहीं है, तो ये भी त्रिक नहीं है। अब सी नंबर चेक करते हैं, तो आठ का ये सी नंबर, आठ का स्क्वायर जोड़ पंद्रह का स्क्वायर, तो ये होता है चौसठ, पंद्रह का स्क्वायर आप करके देखिए दो सौ पच्चीस होता है, और इसको जोड़ते हैं पाँच चार नौ छः और दो आठ और ये दो, और सत्रह का स्क्वायर होता है दो सौ नवासी। तो यहां हम देख रहे हैं कि आठ का स्क्वायर जोड़ पंद्रह का स्क्वायर बराबर है सत्रह का स्क्वायर, है ना, ये बराबर हो जा रहा है। अर्थात ये जो है आठ पंद्रह और सत्रह ये पाइथागोरस त्रिक है। तो यही हमारा आंसर है। चलिए अब प्रश्न संख्या चौदह, यहां है एक व्यंजक दिया हुआ है minus five by four x square का संख्यात्मक गुणांक होगा।
तो संख्यात्मक गुणांक किसे कहते हैं? तो इसको इसको ये जो व्यंजक है, इसको एक बार फिर से लिखते हैं। तो ये minus five by four x square तो इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं, minus five by four into one by x square. तो ये जो आ गया हमारा ये ये चर वाला पार्ट आ गया। और इसको हम गुना किससे कर रहे हैं, किस संख्या से कर रहे हैं? तो माइनस फाइव बाई फोर से। तो यही हो गया हमारा संख्यात्मक गुणांक, अर्थात ए ऑप्शन हमारा सही है। प्रश्न संख्या पंद्रह, यदि वर्ग का क्षेत्रफल 441 सेंटीमीटर स्क्वायर है तो वर्ग की भुजा की लंबाई होगी। तो वर्ग जो फॉर्मूला होता है वर्ग की भुजा, ये होता है square root of square root of वर्ग का क्षेत्रफल, वर्ग का क्षेत्रफल। और हमारा वर्ग का क्षेत्रफल कितना दिया हुआ है? 441। तो 441 का वर्गमूल हम निकालेंगे, है ना? तो चलिए कौन सी विधि से निकालेंगे? अभाज्य गुणनखंड विधि से निकालेंगे। तो अभाज्य गुणनखंड विधि से जब हम भी अभाज्य गुणनखंड जब भी हम करते हैं तो हम स्टार्ट करते हैं दो से भाग देना। तो दो से करेंगे तो नहीं होगा, तो अब आगे बढ़ेंगे तीन से। तो देखते हैं तीन से जाएगा कि नहीं। तो तीन से पूर्ण पूरी तरह से भाग लगने के लिए ये जांच है कि हम इसके अंकों को जोड़ते हैं। तो ये चार चार आठ और एक नौ, ये क्लियर है, तीन से इसमें भाग लगेगा। चलिए तीन से देते हैं, तीन एका तीन, एक हासिल हो गया, तो चौदह हो गया, तीन चौके बारह, दो बच गया इक्कीस, तीन सते इक्कीस। पुनः देख रहे हैं दो से तो जाएगा नहीं, तो देखते हैं फिर से जोड़ के इसको, सात और चार ग्यारह और एक बारह, तीन से फिर इसमें भाग लगेगा। तो तीन चौके बारह, दो बच गया तो सत्ताईस हो गया, तीन नमा सत्ताईस। अब फिर तीन से जाएगा क्या? जोड़ के देखिए, नौ और चार तेरह, नहीं तीन से नहीं जाएगा। तो दो से नहीं जा रहा है, तीन से नहीं जा रहा है, पांच से नहीं जाएगा, क्योंकि पांच से जाने के लिए क्या यहां पर होना चाहिए? या तो शून्य होना चाहिए या पांच होना चाहिए इकाई में, तो पांच से नहीं जाएगा। जब दो और तीन से नहीं गया तो छह से भी नहीं जाएगा। तो अगला जो अभाज्य है वो क्या है? सात है, सात से भाग देंगे।
है ना। देखिए, अभाज्य गुणनखंड का अर्थ ये होता है कि हम अभाज्य संख्याओं से ही भाग देते हैं। तो सबसे पहले हमने कोशिश किया तीन से, दो से, फिर तीन से, फिर पांच से, तो अगली कोशिश हमारी सात से होगी। तो देखें सात से, हाँ सात से हो जाएगा, सात सते उनचास। तो इसे हम इस तरह से लिख सकते हैं, आ, तीन गुना तीन गुना सात गुना सात बराबर। अब क्या करेंगे कि जोड़ा बनाते, एक जोड़ा ये हो गया, एक जोड़ा ये, तो ये तीन गुना सात अर्थात ये हो गया इक्कीस सेंटीमीटर। आ, ये इस प्रश्न में आ, बहुतों को याद होगा कि 441 का वर्गमूल 21 सेंटीमीटर होगा। तो जिन्हें याद है तो वो तो उनके लिए कोई समस्या नहीं है, वो तुरंत यहाँ टिक कर देंगे कि 21 सेंटीमीटर। लेकिन यहाँ मैंने इसलिए बता दिया, यहाँ मैंने ये इसलिए बता दिया कि आप गुणनखंड द्वारा, अभाज्य गुणनखंड द्वारा वर्गमूल कैसे निकालते हैं वो भी सीख जाएं, है ना। तो ये ये हमने इसलिए बताया है कि वर्गमूल हम अभाज्य गुणनखंड विधि से कैसे निकालते हैं। चलिए, इससे आपको ये जानकारी हो गई ये होगी इसकी भी कि वर्गमूल कैसे निकालते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। ये तो जीके टाइप का प्रश्न है, हार्डी रामानुजम संख्या क्या है? तो ये हमारा एक हजार सात सौ उनतीस होता है। अब है सत्रहवां है, तिरपन के घन का इकाई अंक क्या होगा? देखिए, ऐसे आप किताब में पढ़ेंगे तो वहां निकाल के बताया गया है कि एक का अगर घन करें, जिस जिस संख्या की इकाई में एक होगा तो उसका घन करें तो इकाई में क्या होगा, है ना, दो का इस तरह से, तीन का इस तरह से, लेकिन वो याद करने की जरूरत नहीं है और याद करेंगे तो आप भूल भी जाएंगे। तो सीधा सा जो तरीका है, ये इकाई है तीन, आप तीन का घन निकाल लें, है ना, तीन का घन यानी तीन गुना तीन गुना तीन, तो ये हो जाता है सत्ताईस। तो जो घन का इकाई अंक है वो क्या आ गया, सात आ गया। ये सिंपल है। आ, तो यहां पर देखिए ये ऑप्शन नंबर सी है। तो जब भी इस तरह का प्रश्न आपको मिले कि इस नंबर के घन का इकाई अंक क्या है, तो उसकी इकाई के में जो भी अंक होगा उसका आप घन कर लें और उसमें जो इकाई आता है वही उसका आंसर होगा। चलिए अब प्रश्न संख्या 18, ये घात और घातांक से है ये ये प्रश्न। तो इसमें जो घातांक का रूल लगेगा वो ये है, A to the power m to the whole power n. तो ऐसी स्थिति में ये क्या होता है, m और n गुना हो जाता है, तो a to the power m into n हो जाता है, ये गुना हो गया। तो यहाँ भी हम करेंगे वही, a की जगह क्या है, तीन है, a की जगह क्या है, तीन है, और ये m के जगह चार और n के जगह तीन, तो इसको गुना कर देंगे, चार तिहाई बारह। तो ये हमारा बी नंबर ऑप्शन सही है। अब प्रश्न संख्या उन्नीस देखिए, ये, आ, ये जो प्रश्न है काफी इंपॉर्टेंट है। इस तरह के प्रश्न आ, जो आ, राष्ट्रीय साधन सह छात्रवृत्ति या मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति में कई बार पूछे गए हैं। तो यहां देख रहे हैं जो आधार है, यहां भी माइनस तीन है, यहां भी माइनस तीन है और यहां भी माइनस तीन। और ये जो दोनों गुना हो रहा है दोनों व्यंजक में, और ये बराबर का चिन्ह है और इसके बराबर ये होता है। तो जब इसे जब हम हल करेंगे, <clears throat> चलिए इसको हल करते हैं। तो ये माइनस तीन का घात, देखिए यह गुना है, तो जो घातांक का नियम ये है a to the power m into a to the power n equal to a to the power m plus n. तो इसका मतलब ये घातांक को हम पावर को जोड़ देंगे, तो यहाँ पर ये हो जाएगा m plus one plus five और ये इक्वल टू है माइनस थ्री का घात सात। तो देखिए जब आधार एक है यानी बेस एक है तो इसका पावर भी बराबर होगा। तो ये क्या इंप्लाइज करता है कि m plus पांच और एक छह हो जाता है इक्वल टू सेवन, या m equal to seven minus six equal to one. छह को इधर लाएंगे तो माइनस में आएगा, तो m का मान हमारा आ गया कितना, वन। तो ये सी ऑप्शन सही है। अब अंतिम इस वीडियो के अंतिम प्रश्न है, प्रश्न संख्या बीस। निम्नलिखित में से कौन सी संख्या पूर्ण घन है? तो ये ए बी सी में जाने की बजाय, जांच करने के बजाय सीधे हम डी में आते हैं और हमें याद है कि दस का घन होता है एक हजार, है ना, दस गुना दस गुना दस कीजिए एक हजार आता है, तो यही हमारा पूर्ण घन है।
तो ये थे आ, वर्ग आठ के 2024 के एसए वन के गणित का हल प्रश्न का पार्ट टू वीडियो। तो मैंने कोशिश की है कि सिर्फ प्रश्नों को हल ना किया जाए बल्कि उसको पूरे पूरे विस्तार से समझाते हुए हल किया जाए, ताकि इस इस चैप्टर से और जब भी परीक्षा हो में प्रश्न आए तो आप आसानी से उसे हल कर सकें। धन्यवाद।